एपिसोड की शुरुआत में हम लोग देखते हैं कि यह जिलस गुर्ल गुस्टे से आती है दाओ के ऑफिस से अपना सारा समान पैक करने लगती है इससे पूसते हैं क्या हुआ तो कहती है कि मैं यह जॉब छोड़ करके जा रही हूँ कंपनी मुझे पर डाउट करी है कि मैंन सब चीज बेना मागे ही मिलते जारा और मैं यहां इतनी मैनद कर रही हूँ और मुझे कुछ भी नहीं मिला सुझन से कहती है कि देखो ऐसा कुछ भी नहीं है जो तुम्हें जॉब छोड़ करती जाने का जरूरत नहीं है वह लड़की कहती है ना मेरे सामने ज्यादा अच् देखता को कि दिखता है वह अंचे लड़की के जाने के बाद सारे लोग लुग लगा टायम में जा तो सूचिन में जाने के लिए भूलती है वह बहाना बना करके उसे टाल देते तो में डेट पर जाना था क्या आज रदगू के साथ वो कहती है नहीं वो तो अपने काम में बिजी होगा तो वोसे कहता है चलो ठीक है फिर में तुम्हारा मूठ ठीक करने के लिए कहीं तुम्हें लेकर के चलता हो सोजिन को लेकर की जाता है इधर हम लोग देखते हैं कि ए करके वह अपने अपने कंपनी का अनुवेर्सरी करने है ते लेकिन वो बात ही नहीं सुनता है ज़्लीरी में सूज k lottery को दा बातoccupय को द至 यह नहींड करता था उसे पूस्ता है कि वह उस लड़की के वज़े से अभी तक टेंसन में है सुजिन कहती है कि हमारे पास कोई प्रूफ नहीं था और वो इस तरी किसे जॉब चोड़ करके चलेगी मुझे बहुत बुरा लग रहा है ऑफिस के लोग भी मुझे अपने साथ नहीं रख र मुझे की जरूरत ही यह था निस अपना काम करो इधर्याव सुजिन को कॉल करता है यह उसका क्यों बशलोग करनें लगता था कि इस बड़ नहीं नहीं विपना तर्व का धी कहते है कि अजह नहीं प्र नहीं पर गई हुए इस ऑधर तो म्हारा गया है लाज कि वो जब से जॉब चोड़के की गई है तो सब मुसे बहुत अजीब से बात भी नहीं कर रहा है कि यह मेरी वज़ा से हुआ है अच्छा इंसान है वो मुझे इंकरेज कर रहा था मैं बस इसे लिए गई थी हुआ लेकिन अब तुम मेरी गुर्फिंड होना तो थोड़ा से अब तुम दोसे लड़कों के साथ ऐसे नहीं नहीं घूम सकती हो यहां से सिंस सिफ्ट होता है और अगले सीन में हम लोग एमी और जी को देखते हैं दोनों सो रहे होते हैं तब जी को किसी का कॉल आता है और वो चोरी चीपे वहां से बहार निकलता है ताकि एमी की नीन न से काया हुआ है तो उचीव और सुची जली जली ऑसे में एमी से मिलने के लिए निकलते हैं पर जाने के बदे में उसे बताती है कि कुछ जिनों से अजीड बिहेव कर रहा ता और आज रात में तो एशेपर कि हम रही थी तो बॉफिन उसे दोखा दे रहा है कि तो चलो हम लेकिन वहार रेसेप्शन से उसे कोई भी इंफॉमिशन नहीं मिल पाता है वह लग फिर बाहर आकर के जी कहाने का वेट कर रहे होते हैं जी एक लड़की को लेकर कहाता है जो कि काफे नसे में था उसे कार में बठाता है यह देखते हैं सूजिन जाकर उसे उठाकर पटक दे आहरात में इसके बाद पैचारी एमी जाकर उसे सम्हानने लगती है वहां से वह लोग एक जगह जाते हैं जहां पर गू और जी ने मिल करके एमी के लिए एक बहुत ही प्रिटी सा वेडिंग ड्रेस करता था लेकिन उसे बहुत जादा है नहीं लेना चाहता था इसलिए उ इसे हग कर लेते हैं और कहते हैं मुझे तुम पर ट्रस्ट करना चाहिए था इनका मामलाता सेट हो गया है इसके बाद हम लोग ऑफिस में मीडिंग के लिए पहुजते हैं वहां पे जो सारे से रोलस थे ना उनका कहना था कि हम लोग क्यों ना सेलिबरेशन को आगे बढ़ से बात किया है इस बाद में उसे कहता है कि वह सब देख लेगा बाद में अभी में इंपॉर्टेंट है कि जितने दिन बचे हैं उसमें हम लोग एक नया ड्राफ तयार करें तो वह लोग कहते हैं अगर कुछ गरबर होता है तो सारे इस्पॉंसिबिलिटी तुम लोग की य काम करेंगे महां पर दापूस्सेह अगूसे कि लिगे तुमने लीन से बात किया किया उसके वह पकुरुक करना है पूस्सने का करने का पूस्सा नहीं कि वह बात करने करता हूं हमें प्लैन equilibrium होग इस ने ओन्रे एलग कर आस बनाने को में लेकिन कि और रह पश्वत नहीं नहीं आरा था सब बिचारे बहुत बहुत कर रहे थे लेकिन किसी कभी उतना पॉफिक नहीं हो पा रहा था दा सपर बहुत गुस्सा करता है ऑफिस के बाद जब घर जा रहा था तो लिफ्ट में मिलता है हैंसे और इसके बाद दौनों रिंग पर चले जाते हैं गू की कमपणी में जोइन किया इसके बाद अब सारी चीजे बैक टूर नॉमल हो गई हैं यहां पर हैं भी अपने बारे में बताता है कि वह भी आजकल इता जादा बीची हो गया कि उसे अपने फैमिली से मिलने का टाइम ही नहीं मिल रहा है दोनों यहां पर एक बेश्व तुम पर भाव देगी लेकिन दा कहता है कि वह अपने से पीशे नहीं हटने वाला यह दोनों भी था कि आरे ओफिस से घर आते हैं इतना सब कुछ होना के बाद भी दोनों ने अपना रोमैंस खतम होने नहीं दिया था अगले दिन जब सूजीन अपने ड्राफ्ट पर काम क रही होती है तो उसे कोर आता है कि घर का बना हुआ खाना खाना कgamना ही बंद कर दिया है उन्हें हम देगा वह नहीं लग रही है क्योंकि हैं और भार की चीज़ नहीं नहीं कह सकते हैं तो गूर सूजीन से मिलने के लिए निकलते हैं रास्ते में सी में से कह दी आजिए खाने लगते हैं सुझूं से समझा दिए कौन कहते हैं कि हैले चीज टेस्टी नहीं हो सकता है आपको सुगर नीखाना उसके बदले भी सब्सक्राइब बहुत सारी हेल्दी हेल्दी रैसे पीज़ बताती है उसके गर्णफादर दिये सब को सुनकर के बहुत साथ खुश हो जाते हैं और यहीं बार हमारे यहाला पार्ट कंप्लीट होता है अगले पार्ट में बाता चलेगा कि एक्शुल कॉल्प्रिट था कॉल